यूं तो भोजपुरी फिल्मों की जब बात होती है तो हीरो और हीरोइन तक ही सिमट कर रह जाती है, लेकिन जिस तरह से खलनायक फिल्म को जानदार बनाते हैं उसकी बात बहुत कम होती है। फिल्म के हिट होने का क्रेडिट भी फिल्म के हीरो को मिल जाता है, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा ये होता है कि फिल्म की अदाकारा का नाम थोड़ा बहुत कोई ले लेता है, मगर विलेन की बात ही नहीं होती। भोजपुरी सिनेमा में ही नहीं बल्कि बॉलीवुड तक में कई फिल्में आज भी सिर्फ विलेन के बेहतरीन अभिनय की वजह से ही दर्शकों को याद है। यानी सफलता में हर कलाकार को उसके हिस्से की तारीफ मिलनी चाहिए। वैसे हम ये बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि भोजपुरिया खलनायकी के सिरमौर कहे जाने वाले अभिनेता अवधेश मिश्रा के घुटने का ऑपरेशन मुंबई के जाने माने अस्पताल लीलावती में हुआ है। 3 महीने पहले जब अवधेश बनारस में शहंशाह फिल्म की शूटिंग कर रहे थे तो उनके घुटने में जबरदस्त चोट लग गई थी। डॉक्टरों ने तत्काल ऑपरेशन की बात कही थी, लेकिन अपने निर्माताओं से किए गए वादे के कारण अवधेश ने हिमाचल प्रदेश में एक हिंदी और भोजपुरी फिल्म मेहंदी लगा के रखना की शूटिंग पूरी की। इस बारे में अवधेश बताते हैं कि उन्होंने असहनीय दर्द के बीच अपनी फिल्मों की शूटिंग के दौरान एक्शन सीन भी किए। शूटिंग समाप्त होने के बाद अवधेश ने अपने घुटने का ऑपरेशन कराना ही ठीक समझा। वाकई जिस दिलेरी का परिचय अवधेश ने दिया है उसकी जितनी तारीफ की जाए वो कम है। अपने दर्द को अवधेश ये सोचकर सहते रहे ताकि फिल्मों के निर्माताओं को किसी तरह का घाटा ना हो। फिल्मों में विलेन के रूप में नजर आने वाले अवधेश असल जिंदगी में हीरो बनकर उभरे हैं। खैर, अवधेश का ऑपरेशन सफल रहा है और कुछ दिनों के बाद उन्हें अस्पताल से छुट्टी भी मिल सकती है। न्यूज रूम से मेघा की रिपोर्ट।